तो मैं ये अर्स कर रहा था कि आईए दोस्तों संजे मिश्रा शौक साहब के बारे में मुझे कुछ कहना गोया आफ़ताब को चराक दिखाने के बराबर है लेकिन अल्लामा अखबाल अगर होते तो यूँ कहते कि हजारों साल नर्गिस अपनी बेनूरी पर रोती है बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा अब आप लोग सुनिये संजे मिश्रा साहब को तव्यूर पिजीर दोर में बहुत कुछ देखने को मिलता है मुशायरा भी आ जाएगा सब पढ़ा हुआ तो मैं बोलता नहीं हूँ बीच में जब कोई बोलता है तो संटेंस इधर उधर हो जाता है मैं यह एर्ज कर जाता है कि बहुत से बदलाओ मुशायरे में भी आ गए है समाज में भी आ गए है उसको सब को देखने को मिला बिलाल ने कम से कम मुशायरे का माहल बनाया यह उसकी भी काम्याबी है और अराकी ने कमेंटी की भी मैं यहां आके उस दौर में पहुँच गया था सन बैयासी का दौर था जब मैं यहां से शुरू किया था मैंने मुशायरे को और पहला मुशायरा यहां पढ़ा था उस समय माहल कुछ बदला हुआ था यहां सुनने वाले भी थे और सुनाने वाले भी थे अब दोनों जगए फुकदान हैं ले दे के डाक्टर इसमस साहब बचे हैं शार रौदीब के नाम पर लेकिन अब यह ने उनको बचा ही के रखा गया है और सब के साथ यह वक्त आता है मैं कुछ शेर पेश कर रहा हूँ आता हूँ अजीर साब में माइक छोड़ दिया आपने देखा एक शेर पेश कर रहा हूँ कि शोहरत की आंधियों ने दिखाया है यह कमाल शोहरत की आंधियों ने दिखाया है यह कमाल जितने मेरे मुरीद थे सब पीर हो गए जिन्दावा संजे साब अरे फिर से पढ़ दीजे यह शेर शोहरत की आंधियों ने दिखाया है यह कमाल जितने मेरे मुरीद थे सब पीर हो गए संगा जमनी मशायरे के हवाले से पैगामे महबत से किया है आगाज रोके से ना रुक पाईगी अपनी पर्वाज पैगामे महबत से किया है आगाज रोके से ना रुक पाईगी अपनी पर्वाज मंदिर से निकल आए हैं दर्शन करके आओ किसी मस्जिद में पढ़ी जाए नमाज पैगाम महबस से किया है आगाज रोके से नरुक पाएगी अपनी परवाज मंदिर से निकल आए हैं दर्शन करके आओ किसी मस्जिद में पढ़ी जाए नमाज रकसा हो अनासिर मेरी हस्ती जागे जब रूह में असनाम परस्ती जागे देखा है हमेशा ही सगन में निर्गन हस्ती के तगदुस सही मस्ती जागे देखा है हमेशा से सगुन में निर्गुन हस्ती के तकदुस सही मस्ती जागे विद्वा है जो रहती है सुहागन जैसी विद्वा है जो रहती है सुहागन जैसी बावराई सी लगती है अभागन जैसी विद्वा है जो रहती है सुहागन जैसी बोराई सी लगती है अभागन जैसी तुम गोर से देखो तो कभी दुनिया को फुपकारती रहती है जो नागन जैसी तुम गौर से देखो तो कभी दुनिया को फुपकार्ती रहती है जो नागन जैसी मन्जिल पा पहुचना है तो घर से निकलो मन्जिल पा पहुचना है तो घर से निकलो जहनों के अंधेरों के सफर से निकलो मन्जिल पा पहुचना है तो घर से निकलो जहनों के अंधेरों के सफर से निकलो तुमको भी बलंदी पर पहुँचना है तो फिर तहजीब तकदुस के भमर से निकलो तुमको भी बलंदी पर पहुँचना है तो फिर तहजीब तकदुस के भमर से निकलो जब उससे बिछड़ने पा मलाल आता है उम्मीद के चेहरे पा जवाल आता है हसते हुए फूलों के तबस्वम से मुझे तहजीब गुजिश्टा का ख्याल आता है हसते हुए फूलों के तबस्वम से मुझे तहजीब गुजिश्टा का ख्याल आता है दिल दर्द के संगीद का शैदा हो जाए जो जखम छिपाऊं वो हुएदा हो जाए दिल दर्द के संगीद का शैदा हो जाए जो जखम छिपाऊं वो हुएदा हो जाए इतने न बहा हिजर के गम में आंसू आँखों में कहीं दश्ट न पैदा हो जाए उमीद है उमीद के फल से अच्छी कुटिया है मेरी राजमहल से अच्छी कहती है ये मफहूम की चाबुक दस्ती पुखता हो रुबाई तो घजल से अच्छी कहती है ये मफहूम की चाबुक दस्ती पुखता हो रुबाई तो घजल से अच्छी एक दर्द के जहरापने आँखें ले ली इस बार तरे खापने आँखें ले ली बिछडा तो पलट कर नहीं आया वो शखस सो हिजर के तेजाबने आखें ले ली बिछडा तो पलट कर नहीं आया वो शक्स सो हिजर के तेजाबने आखें ले ली हस्ती हुई गाती हुई तस्वीरे हैं एक नूर से निकली हुई तन्वीरे हैं हस्ती हुई गाती हुई तस्वीरे हैं एक नूर से निकली हुई तन्वीरे हैं, जो पैकरे खाती में चमक उकती हैं, ये सब मेरे अल्लाह की तस्वीरे हैं, आँखे हैं बहुत जोर से प्यासी तेरी, रुकती ही नहीं है बदहवासी तेरी, हसने से नुमाया है निगाहों का गुरेज, चेहरे से टपकती है उदासी और अधीरे वाह। आप गीत का वो नहीं है ये गीत के लिए लेकिन गीत का अभी महुल नहीं है चल अच्छा ये चलिए अब ये रखनीरी हैं तो इनका अज़ करता हूं कि ये शेर सुनिए कि जख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे जख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे साकित हुआ तो आग लगा दी गई मुझे जख्मी हुआ बदन तो हवा दी गई मुझे साकित हुआ तो आग लगा दी गई मुझे दर्वाजा लाशवूर का मुझ पर खुला ही था सो दोपहर की धूप दिखा दी गई मुझे दर्वाजा लाशवूर का मुझ पर खुला ही था सो दोपहर की धूप दिखा दी गई मुझे लफजों की सुईयों से किये चाके मन रफू लफजों की सुईयों से किये चाकेमन रफू ऐसी रफूगरी भी सिखा दी गई मुझे चूबी सके ना मुझको हवाए बरहनगी शर्मों हया की ऐसी रिदा दी गई मुझे बारे गमे हयात उठाए ना उट सका सब बाज आ गए तो सदा दी गई मुझे और ये दो शेराओर की खमीरे खाक की सूरत को अब समार भी दे मैं बन चुका हूँ मुझे चाक से उतार भी दे तू चाहता है कहूं मीर की तरह कुछ शेर तू चाहता है कहूं मीर की तरह कुछ शेर तो मेरी फिक्र को उजड़ा हुआ दयार भी दे और अब तो दिल पा कोई जखमी नहीं लगता अब इन खुलूस के नैजों को तेजधार भी दे अब तो दिल पा कोई जखमी नहीं लगता अब इन खुलूस के नैजों को तेजधार भी दे खुशी का जहर पिये मुदते हुई जाना तो अब के करिया जाम में इसे उतार भी दे तो दोस्ती में खसारा नहीं उठाएगा तो ऐसा कर के तास्थु का डंक मार भी दे वाँ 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 तो ऐसा करके तासुप का डंक मार भी दे खमीर खाक की सूरत को अब समार भी दे मैं बन चुका हूँ मुझे चाक से उतार भी दे जिन्दा बाद जिन्दा बाद बहुत एक खौपसूरत कलाम एक वो इकिती जल्दी में है ये नाजिम साहब हमारे और ये जो है इनका हुक्म है हुक्म क्या है अब ये तो छोटे ही हैं अभी दखाशी कर सकते हैं ये गीत है बहुत छोटा सा बिलाल ने महौल बनाया है तो उसका ये असर है अज़करता हूँ के आवाज न तुम तक आएगी आवाज न तुम तक आएगी उची उची दीवारे हैं मेरी कमजोर पुकारे हैं उची उची दीवारे हैं मेरी कमजोर पुकारे हैं तो आखों में बसेगी याद तेरी अश्कों में बदलती जाएगी आवाज न तुम तक आएगी दुख की पीली बरसात लिए तेरी सुधी की सोगात लिए दुख की पीली बरसात लिए तेरी सुधी की सोगात लिए या मैं मन्जिल को पाऊंगा या मन्जिल मुझे को पाएगी आवाज न तुम तक आएगी आवाज न तुम तक आएगी आशाओं से पीछा जूटा सो बार मेरा हिर दय तूटा आशाओं से पीछा जूटा सो बार मेरा हिर दय तूटा तो उमीद की एक किरन ही सही सीने में गड़ी रहे जाएगी आवाज ना तुम तक आएगी मेरा हमें खुद लुट जाऊंगा अक्छर की तरह मिट जाऊंगा मेरा हमें खुद लुट जाऊंगा अक्छर की तरह मिट जाऊंगा फिर बाद मेरे गाथा मेरी ये दुनिया तुम्हे सुनाएगी आवाज ना तुम तक आएगी बहुत बहुत शुक्रिया